ई नंबर का क्वेश्चन है, नॉर्मल फॉर्म में रिड्यूस करना है और रैंक फाइंड करना है। यहाँ वन आना चाहिए, लेकिन माइनस वन नीचे में है, इसको ऊपर ले जाते हैं। Are to को हम आर वन के प्लेस पर ले जाते हैं और are to को आर वन को are to के प्लेस पर ले जाते हैं और माइनस वन के साथ में इसको क्या कर देते हैं, are to को इंटू कर देते हैं। तो हमें मिल जाएगा माइनस वन है ये वन मिल जाएगा, माइनस फोर है ये फोर मिल जाएगा, ये टू मिल जाएगा, ये सेवन मिलेगा। क्यों मिलेगा भाई? क्योंकि माइनस वन को are to से क्या कर दिए हैं, इंटू कर दिए हैं। थ्री माइनस वन, वन और थ्री ये नीचे आ जाएगा, are to के प्लेस पर ले आएंगे, आर वन को are to के प्लेस पर ले जाएंगे और बाकी ज्यों का त्यों रहेगा। Two one three zero minus one minus one three zero, बाकी ज्यों का त्यों रहेंगे। नेक्स्ट रूल ये है, ये वन आ गया है, इसको ज़ीरो लाना है इसकी सहायता से, फिर इसको ज़ीरो लाना है, इसको ज़ीरो लेकर के आना है। कैसे आएगा, यहाँ थ्री से इंटू कर देंगे, इधर ला के सब्ट्रैक्ट कर देंगे। हम एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं are to में, R two minus three into क्या कर दें, R one, one four two seven, जो चेंज होने वाली नहीं है उसको ज्यों का त्यों पहले आप लिख लीजिए। थ्री से इंटू करेंगे, इधर ला करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। थ्री से इंटू कर देंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा माइनस थर्टीन आ जाएगा। थ्री से इंटू करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, माइनस कर देंगे तो माइनस फाइव मिल जाएगा हमको, ट्वेंटी वन मिल जाएगा ये, और इधर ला करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो माइनस एटीन मिल जाएगा हमको। फिर नेक्स्ट रूल है, इसको ज़ीरो करना है तो फिर से एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं आर थ्री में। आर थ्री माइनस क्या कर दे, टू से इंटू कर देंगे, इधर इधर ला के सब्ट्रैक्ट कर देंगे। टू से इंटू करेंगे किसमें, आर वन में, इधर ला के सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो। फोर टू ज़ा एट, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा माइनस सेवन, टू टू ज़ा फोर माइनस फोर तो ये मिल जाएगा माइनस वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन तो ये मिल जाएगा हमको माइनस फोर्टीन। सिंपली इसको ऐड कर देते हैं, R four, R four plus क्या कर दें, आर वन, इसको ऐड कर देंगे तो ये मिल जाएगा हमको ज़ीरो। इसको ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा थ्री, इसको ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा फाइव, इसको ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा हमको सेवन। ये वन है, ये ज़ीरो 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 आ गया। नेक्स्ट रूल है, ये वन की सहायता से इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो और इसको ज़ीरो लेकर के आना है। तो कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, C two, C two minus क्या कर दें, फोर से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे, बाकी तो ज़ीरो है, फोर से इंटू करेंगे, फोर इंटू ज़ीरो तो ज़ीरो ही आ जाएगा।
फोर से इंटू कर देंगे सी वन में। वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, जो चेंज होने वाली नहीं है उसको लिख लीजिए। इधर ही सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो। ये तो ज्यों का त्यों रहेगा, माइनस थर्टीन माइनस सेवन और ये थ्री ज्यों का त्यों रहेगा। नेक्स्ट ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, यहाँ टू से इंटू कर देंगे, इधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सी थ्री में ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, C three minus three into क्या, C one, sorry two into C one, ठीक। सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो, बाकी माइनस फाइव माइनस वन और फाइव, ये ज्यों का त्यों रहेगा। नेक्स्ट रूल फिर से अप्लाई कर देते हैं हम सी फोर में। सी फोर माइनस क्या करें, सेवन से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सेवन इंटू क्या कर दें, सी वन, तो ये मिल जाएगा zero minus eighteen minus fourteen और ये सेवन, ये ज्यों का त्यों रहेगा। इस प्रकार से हम वन के नीचे ज़ीरो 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 लेकर के आ गए और वन के साइड में भी ज़ीरो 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 हम लेकर के आ गए। नेक्स्ट रूल ये है कि यहाँ पर क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए। वन कैसे आएगा, एक तो टू से इंटू कर दें और इधर ले जा करके ऐड कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो ये वन आ जाएगा ये, ठीक। चलिए are to में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं। Are to इसमें हम टू से इंटू करते हैं किस पर, आर थ्री में, और इधर ले जा कर के क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमको मिल जाएगा one zero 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 zero, ये सेवन टू ज़ा फोर्टीन और माइनस जो है वो प्लस फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन माइनस थर्टीन करेंगे तो वन आ जाएगा। टू से इंटू करेंगे टू वन ज़ा टू और ये माइनस फाइव है और ये हो जाएगा प्लस टू, तो हमको मिल जाएगा माइनस थ्री और ये माइनस एटीन है और फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट और माइनस माइनस क्या हो जाएगा ये प्लस, तो एटीन में ट्वेंटी एट में एटीन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको मिल जाएगा क्या, टेन मिल जाएगा। बाकी माइनस सेवन माइनस वन और माइनस फोर्टीन थ्री फाइव और सेवन ज्यों का त्यों रहेगा। नेक्स्ट रूल यह है कि वन है, इसकी सहायता से इसको ज़ीरो करना है, इसी की सहायता से इसको ज़ीरो करना है। तो रो ऑपरेशन अप्लाई करते हैं आर थ्री में। आर थ्री क्या करेंगे भाई, सेवन से इंटू कर देंगे, सेवन से इंटू करेंगे किसमें, are to में, और आर थ्री में ले जा करके ऐड कर देंगे, तो हमें मिल जाएगा one zero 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 और zero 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 one minus three ten, seven से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके ऐड कर देंगे तो ज़ीरो, सेवन से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके ऐड कर देंगे तो मिल जाएगा माइनस ट्वेंटी टू, सेवन से इंटू करेंगे तो सेवेंटी मिल जाएगा, इधर ले जा करके ऐड कर देंगे तो सेवेंटी में माइनस क्या कर देंगे, फोर्टीन कर देंगे, तो सेवेंटी में फोर्टीन करेंगे तो हमको मिल जाएगा फिफ्टी सिक्स, हमको मिल जाएगा फिफ्टी सिक्स। फिर नेक्स्ट रूल फिर से अप्लाई करते हैं, यहाँ थ्री से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके ऐड कर देंगे तो हमको मिल जाएगा R four, R four minus three into क्या कर दें are to, तो ये मिल जाएगा ज़ीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फाइव प्लस नाइन ये मिल जाएगा फोर्टीन और थर्टी और प्लस सेवन, थर्टी में सेवन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा हमको माइनस ट्वेंटी थ्री। ठीक है, ये वन मिल गया। अब इसको ज़ीरो करना है और इसको भी ज़ीरो करना है हमको। वन आ गया है, वन के नीचे ज़ीरो ज़ीरो आ गया है। अब वन के साइड में इसको ज़ीरो, इसको ज़ीरो बनाना है तो कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे। ये कौन सा कॉलम है, सी थ्री। सी थ्री में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी थ्री और प्लस क्या कर दी, इधर थ्री से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। थ्री इंटू क्या कर दें, C two, one zero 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 zero, ये वन है और इसके नीचे ज़ीरो ज़ीरो, ये कॉलम सी टू है। और सी थ्री में हम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे। सी थ्री में क्या करेंगे, यहाँ थ्री से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके ऐड कर देंगे तो हमको मिल जाएगा ये ज़ीरो और बाकी ज्यों का त्यों रहेगा माइनस ट्वेंटी टू और प्लस फोर्टीन। फिर सी फोर में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, सी फोर और टेन से इंटू करेंगे और इधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर देंगे, टेन से इंटू करेंगे सी टू में तो हमें मिल जाएगा ये ज़ीरो और ये फिफ्टी सिक्स मिल जाएगा और माइनस ट्वेंटी थ्री मिल जाएगा हमको इस प्रकार से। अब क्या करना है, नेक्स्ट रूल, इसको हमको वन बनाना है। वन कैसे आएगा ये, आर थ्री में हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं आर थ्री और इंटू करेंगे minus one by twenty two, तो हमें मिल जाएगा one zero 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 one zero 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 into कर देंगे तो मिल जाएगा ये वन, ये फिफ्टी सिक्स है और into minus one by twenty two कर देंगे, टू से कैंसिल हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा वन वन ज़ा, तो ये मिल जाएगा हमको ट्वेंटी एट बाई इलेवन और वो भी माइनस में मिल जाएगा हमको, और नीचे ज़ीरो फोर्टीन और माइनस ट्वेंटी थ्री, ये वन आ गया है। अब इसको हमको ज़ीरो बनाना है। नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं, one zero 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 one zero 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 zero, यहाँ पर वन आ चुका है, यहाँ minus twenty eight by eleven, यहाँ फोर्टीन है, इसको ज़ीरो करना है। कैसे ज़ीरो होगा ये, हम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं आर फोर में, आर फोर माइनस क्या करें, इधर फोर्टीन से इंटू करेंगे, इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे। फोर्टीन से इंटू किसमें करेंगे, आर थ्री में, और आर फोर में ले जा करके हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो मिल जाएगा हमको ज़ीरो। इधर भी वही करना पड़ेगा, फोर्टीन से इंटू करेंगे, इधर ले जा करके हमको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो हमको क्या मिल जाएगा माइनस ट्वेंटी थ्री, और इधर सब्ट्रैक्ट कर देंगे ट्वेंटी एट बाई इलेवन में किससे इंटू करके, फोर्टीन से इंटू करके, तो मिल जाएगा eleven minus twenty three into eleven plus twenty eight और इंटू फोर्टीन, तो ये आ जाएगा twenty three twenty three three five two minus में मिल जाएगा, और ये मिल जाएगा three ninety two divided by eleven, तो ये आ जाएगा one thirty nine by eleven, तो हमको मिल जाएगा one thirty nine by eleven मिल जाएगा हमको, one thirty nine by eleven मिल जाएगा हमको। ये वन आ चुका है इधर ज़ीरो, यहाँ पर भी हमको क्या बनाना है, ज़ीरो बनाना है। कैसे ज़ीरो बनेगा ये, हम कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करते हैं सी फोर में, सी फोर माइनस क्या कर दें, इसमें हम इंटू करते हैं सी थ्री में किससे इंटू कर दें, ट्वेंटी एट बाई इलेवन से इंटू करेंगे और इधर ले जा कर के हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, तो हमको मिल जाएगा one zero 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 one zero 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 one, इधर भी हमको क्या मिल जाएगा ज़ीरो, और ये ज़ीरो, ये वन थर्टी नाइन बाई क्या है, इलेवन है। फिर से एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं हम, इसको ज़ीरो, इसको वन बनाने के लिए हम एक ऑपरेशन अप्लाई करते हैं आर फोर में, R four into eleven by क्या कर दें, वन थर्टी नाइन कर दें, तो हमको मिल जाएगा one zero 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 one zero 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 one zero zero और ये वन मिल जाएगा हमको। इस प्रकार से हम देख रहे हैं इसकी रैंक क्या मिल गई है, फोर मिल गई है। Rank of matrix A is equal to क्या, फोर। इस मैट्रिक्स की रैंक क्या मिलेगी, फोर मिलेगी।